पहले तो स्वागते फ्रेंड्स MH Creator Account Recovery YouTube चानल पे आज के इस वीडियो में जानेंगे कि केसे फ्रेंड्स आपका पासवर्ड आप Facebook का चेंज कर सकते हो ID हैक होने के बाद मतलब फ्रेंड्स आपके ID के उपर का phone number चेंज किया, email address चेंज किया पासवर्ड भी चेंज किया है, सब कुछ यहाँ बदल गया है तो आप यहाँ पर केसे return उस ID को recover कर सकते है मतलब एक सही तरीका बताने वाला हूँ, जहाँ पर फ्रेंड्स से बड़ी आसान्स है जो आपका ID है, वो hack होने के बाद, उसका password चेंज करने के बाद भी उसे recover करके आप password set कर सकते हैं, अब बस फ्रेंड्स वीडियो को ध्यान से देखना है कोई भी दिक्कत आती है तो comment box में comment करना है और वीडियो helpful लगता है ना, तो वीडियो को like करे, helpful लगेगा ही क्योंकि वीडियो के end में भी कुछ secure करने के और भी तरीके आपको बताने वाला हो अब like की बात किये तो friends 100 like का ही target रख देता हो करते start video without investing your time तो सबसे पहली step, अगर friends आपके ID का password यहाँ पे change किया है तो सबसे पहले आपको जल्दी जाके यह भी application को open करना है आपके और friends उस ID पे उपर आपको click करना है जैसे कि मैंने इस ID के उपर click किया click करते है आपको access चेक करने आपके कोई access है यहाँ पर नहीं है जैसे कि यहाँ पर try another way इसके उपर में click करता तो सबी access मुझे show होने वाले तो यहाँ पर check करिए कोई access यहाँ पर आपके बास है या नहीं अगर access है तो simple है उस access के उपर मतलब email ID phone number के उपर OTP send करके password को send कर सकते हो बट simple सी बात है hacker ने phone number email address तो हटाया होगा मतलब कुछ भी access वापर नहीं होगे तो ऐसे सितमे हमें password के से change करना है तो इसकी जानकारी mobile के स्क्रीन के उपर आगे आपको बता चलेगी उसके लिए क्या करना है फ्रेंड्स मेरे साथ simply यहाँ पर यह फॉलो करना है जो step में आपको बताने वाला वह तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको क्या करना है सबसे विले तो facebook open करना है open करने के बाद किसी भी other ID को फ्रेंड्स यहाँ पर आपको लॉग इन करना है तो फ्रेंड्स आपको दिखाने के लिए इस वाला ID को मैंने लॉग इन कर दिया अब यहाँ पर simply search bar पर click करना है फ्रेंड्स और जो भी ID आपके hack हो गई है उसे find करिये find के से कर सकते हैं यहाँ पर simply आपको नाम डालना है नाम डालने के बाद ID बड़ी आसन से आपके सामने आ जाईए अगर नहीं आ रही है तो मुझे comment box में comment करके जरूबत आना अब यहाँ पर ID आपके सामने आ गए तो simply ID के उपर इस तरह से आपको click करना है जैसे click करने फिर से ID के उपर click कर दीजे click करने के बाद यहाँ पर next step में क्या करना है friends यहाँ पर आपको three dots दीख जाएगे side में इसके उपर click करना है click करने के बाद यहाँ पर आपको copy link के उपर click करके ID के link को copy करना है अब next step में friends क्या करना है friends इस application को मैं अभी close कर देता हूँ अब next step में home screen के उपर आ जाना है अपने अब यहाँ पर आपको क्या करना है आगे यहाँ पर simply friends chrome browser open करना है तो मैंने यहाँ पर chrome open कर दिया chrome में friends यहाँ पर आपको search करना है facebook account compromise okay spelling देखिए इस तरह सेम आपको search करना है जैसे search करेंगे search करने के बाद first side आपके सामने आ जाएगी अब यहाँ पर इस side के उपर click करने से पहले आपको क्या करना है friends three dot के उपर click करना है and desktop side यहाँ पर आपको इसके उपर tick करना है अब जैसे desktop mode on करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का interface आने वाला है तो आपको दिखाने नहीं देने वाला है तो मैं यहाँ पर थोड़ा zoom करके भी आपको दिखाता हूँ तो friends यहाँ पर आप देख सकते है first side है मेरे सामने आ गई है तो इस side के उपर click करना है तो click करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का interface आने वाला है तो यहाँ पर आपको क्या करना है यहाँ पर my account is compromised इस वाले option के उपर click करना है अब जैसे friends यहाँ पर इस वाले option पर click करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का interface आने वाला है अब यहाँ पर आने के बाद email address and phone number से भी account को find कर सकते हो बट hacker ने email address and phone number भी change कर दिया तो ऐसे तिमें क्या करना है जो हमने link copy किया था profile link तो उसे यहाँ पर paste करना है तो profile link यहाँ पर save मैंने यहाँ पर paste कर दी अब paste करने के बाद यहाँ पर आगे का भाग है ना friends यहाँ पर मैं थोड़ा आपको दिखाता हूं तो इससे आपको cut करना है ओके यहाँ आगे के भाग को cut करना है user ID तक यहाँ पर आपको रख देना है उसके बाद search के उपर click करना है अब जैसे search के उपर click कर देंगे, यहाँ पर थोड़ा zoom करके भी दिखाता हूँ, यहाँ पर जो आपका user ID है, वो यहाँ पर आपको show होने वाला hack ID का, and यहाँ पर एक option है, this is my account, अगर यहाँ पर यह आपको क्या करना है, this is my account, इसके उपर click करना है, अगर आपका ID friends यहाँ प यहाँ पर आपको क्या करना है, this is my account, इसके उपर click करना है, अब जैसे click करेंगे, click करने के बाद यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरह का interface आने वाला है, तो यहाँ पर लिखा है current और old password, friends, जो हमारा current password हमने set किया था, वो तो hacker ने change कर दिये, simple सी बात है, तो ऐसे स्तित मे क्या होता है, hacker ने नया password set किया है, तो वो हो गया है current password, और उसके पहले का होता है, वो password होता है old password, तो simple सी बात है friends, यहाँ पे आपको old password डाल दे रहा है, old password पता नहीं, तो वो आपको कहा भी मिलेगा, simple सी बात है friends, यहाँ पे आपको chrome browser पे ही जाना है new tab में, अब new tab में आन यहाँ पे जैसे आप click कर देंगे friends, तो click करने के बाद यहाँ पे password में आपको search करना है facebook, okay, जैसे friends यहाँ पे facebook.com सर्च करेंगे या facebook सर्च करेंगे, बड़ी आसन सी यहाँ पे आपको show होने वाला है, तो simply के उपर click करने के बाद जो आपना fingerprint है, वो यहाँ पे लगा देना बड़ी आसन से friends password मिल जाएगा आपका ID का, अब password मिल गया है, अब next step में फिर से इसी जगहा पे आपको आना है, उस password को यहाँ पे आपको डाल देना है, पुराना password ही friends यहाँ पे आपको डाल देना है, तो इस ID का old password में ने friends यहाँ पे डाल दिया है, अब next step में क्या करना ह के ऊपर क्लिक कर ना है अब यहाँ पर देख सकते वह password यहाँ पे डालने के बाद आगे अगे मेरे सामने कुछ इस तरह का एक बार फिर से डाल दिया, अब next step में मैं आपे continue के ओपर click कर देता हूँ, तो click कर दे friends, यहाँ पर आप देख सकते हैं, मेरे सामने कुछ अलग सा interface आ गया है, ऐसा कुछ interface आना चाहिए, ओके, अब यहाँ पर भी आपका incorrect password हो रहा है, तो मुझे comment box में comment करके बता सकते हैं, अब यहाँ पर friends, second number का option आपके सामने आ जागा, someone else got into my account without my permission, इस वाले option के ओपर click करना है, अब यहाँ पर simply continue के ओपर click करना है, तो जैसे click करना है, आपके सामने कुछ असरगा interface आने वाले हैं, अब यहाँ पर भी धहाँ से step follow करें friends, यहाँ पर simply get started के ओपर click करना है, click करने के बाद जो आपके ID पूरी तरह से check कर दी जाएगी, Facebook यहाँ पर check करता है, friends आप देख सकते हैं, मेरी ID पूरी तरह से यहाँ पर check किये, अब यहाँ पर simply आपको continue के ओपर click करना है, अब जैसे continue के ओपर click कर देगे, यहाँ पर नया password friends आपको set करना है, उके, अब जैसे नया password set करते हैं और लॉगइन करते हैं friends, जो जो भी detail change कर दिये, उससे आपको change करना है, उके, phone number change कर दिया है, एंड email address चेंज किया है उससे भी update करिए अब यहाँ पर आने के बात friends में नया password यहाँ पर डाल देता हूँ friends यहाँ पर मैंने password तो डाल दिया अब next step में हमें क्या करना है simply continue के उपर click करना है अब आगे आपके सामने कुछ इसरका enterprise आने वाला है यहाँ पर skip के उपर click कर दीजे अब जो hacker ने नाम चेंज कर दिया वो आपको उपर show होने वाला है जो आपका real नाम है वो नीचे आपको show होने वाला है तो जो current ने में वो यहाँ पर आपको decide करना है उसके बाद यहाँ पर simply submit के उपर click करना है अब जैसे submit के उपर click कर देंगे friends तो click करने के बाद यहाँ पर आपको थोड़ी देर wait करना है वेट करने के बाद यहाँ पर जो आपका mobile number है वो भी यहाँ पर बताया जा रहा है तो इसे skip करना चाते है तो skip कर सकते हो मैं skip कर रहा हूँ अभी अब यहाँ पर simply आगे go to news feed इसके उपर क्लिक करना है अब यह सभी step follow करने के बाद आप देख सकते है यहाँ पर ID मेरी login हो चुके है hack ID login हो चुके है अब यहाँ पर भी आपको कोई दिक्कत आ रही है तो एक option आपको find करना है no longer have access to deals वाला वो option आपको show हो रहा है तो friends आप बड़ी आसन से उस option के मदद से ID को recover कर सकते है अगर वो option काम नहीं कर रहा है तो मुझे commend box में बता सकते है आपने आपको chrome में या facebook application में उस option को चेक कियाता है वो काम कर रहा या नहीं या show हो रहा है या नहीं नहीं show हो रहा है command box में बता सकते हो तो यही कई सारी तरीके और भी कई सारी तरीके जैसे की फ्रेंट्स लॉगिन अलर्ट अगर आपको आ जाता है तो उससे भी फ्रेंट्स आप बड़ी आज़ान से अपने फेस्बूक अकाउंन को रिकवर कर सकते हो ID को log भी कर सकते, वो भी अच्छा तरीका है Unlock कैसे करना है, इसके related हमने कई सारे वीडियो भी बनाया है हमारा contact number भी friends हमने provide किया है तो इसकी कोई भी चिंता करने के ज़रूरत नहीं है यहाँ पर भी friends आपको और कोई यहाँ पर problem आ रही है दिक्कत आ रहे है, तो comment box में comment करके ज़रूरत आना इस वीडियो को like करना, आज की इस वीडियो में 200 like का target है इस target को complete ज़रूर करना जाते हैं आते, account recovery के order को वीडियो आपको देखने है स्क्रीन के उपर पूरी playlist पढ़िए, चेक कर सकते है यह YouTube में आप search कर सकते हैं, जो भी account recover करना है नाम डाल दीजे, account recovery का and prints आगे बस, मतलब topic डाल देना है, आगे image creator लिख देना है मेरा वीडियो दिख जाएगा, धन्यवाद